आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं लेके आई हूँ lauki ke pakode, जो कि आज मौसम बहुत ही ज़्यादा अच्छा था तो मैं सोची थोड़ा पकौड़े खा लिया जाए। और यहाँ पर मैंने एक छोटा सा लौकी देख सकते हैं, इसका आधा भाग हम लोग को कटिंग करके इसको छील लेना है और कद्दूकस कर लेना है। तो चलिए इसको सबसे पहले हमने कद्दूकस कर लिए हैं, देख सकते हैं, आई मीन छिल के इसको कद्दूकस हो गया है। इसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ कढ़ाई। कढ़ाई में हम लोग को डालना है ऑयल और इससे पहले मैं यहाँ पर ले रही हूँ बेसन। अब कढ़ाई को हम लोग थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं तब तक जब तक कि हम लोग का मैं सॉरी बेसन फिटा ना जाए। तो यहाँ पर मैं डाल दी ऑयल। इसके बाद एक बाउल ले लेना है हम लोग को, इसमें डाल लेना है मैदा, आई मीन सॉरी बेसन। बेसन को हम लोग ऐसे चाल लेते हैं अच्छे से चलनी में, ताकि इसमें कोई झिल्ली उल्ली ना पड़ा हो। अब ये देख सकते हैं इसको अच्छे से हम चाल लिए हैं। इसके बाद हम लोग इसमें कद्दूकस किया हुआ लौकी ऐड करेंगे। सो फ्रेंड्स प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग का lauki ka pakora कैसा लगा। इसमें ऐड करी मैं थोड़ा सा अजवाइन और मंगराइल, थोड़ा सा तीखा चटपटा बनाने के लिए मैं इसमें हरी मिर्ची ऐड करी हूँ। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। सो यहाँ पर सभी को हम लोग अच्छे से डाल लिए हैं, देख सकते हैं। अब मैं इस टेस्ट के अकॉर्डिंग हल्का सा इसमें नमक ऐड करूँगी, आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। सो ये हो गया रेडी। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे पानी। सो आप अपने अकॉर्डिंग थिकनेस आई मीन कर दे, देख के करिएगा। सो यहाँ पर हम लोग इसको कर, बना लेना बैटर। ये हो गया। अब इसमें थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ garam masala. सो गाइस इससे इतना अच्छा टेस्ट आता है ना, थोड़ा धनिया पाउडर, थोड़ा सा garam masala मैं इसमें ऐड की हूँ। अब इसको भी हम लोग अच्छे से आई मीन इसको मिक्स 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 कर लेना है। ये देख सकते हैं। अब हम लोग का कढ़ाई भी हल्का फुल्का गर्म हो गया है। तो चलिए बनाते हैं अब गर्मा गर्म पकौड़ा, क्योंकि मौसम ऑलरेडी ठंडा हो रहा है तो पकौड़ा मिल जाए तो वाह क्या बात हो जाती है। यहाँ पर मैं छोटे छोटे पीसेस में पकौड़ा डालना स्टार्ट कर दी हूँ, देख सकते हैं। <coughs> ये देखिए इस तरीके से हम लोग का पकौड़ा बन के रेडी हो जाएगा। इसके बाद इसको थोड़ा सा मेरे को निकालने में प्रॉब्लम जा रहा था। सो अब इसको हल्का सा हम लोग को गोल्डन ब्राउन करना है, इसको लो टू हाई में आई मीन थोड़ा सा हल्का गोल्डन ब्राउन होता है, इसको अच्छे से पका लेना है अंदर तक, ताकि इसका टेस्ट, इसकी स्मेल क्या ही बता दूँगा, इतना यम्मी टाइप का लगा था, मुंह में पानी ही जा रहा आ जा रहा था मेरे। तो यहाँ पर मेरे को पंद्रह से बीस मिनट को अच्छे से पका लेना है। And please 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 request कर रही हूँ कि मेरे चैनल को प्लीज़ सपोर्ट कर दीजिए, आप लोगों का सपोर्ट का मेरे को बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और इसी तरीके से हम लोग को बाकी पकौड़ा को भी अच्छे से बना लेना है। तो ये देख सकते हैं इसको पंद्रह से बीस मिनट हम लोग को स्लोली स्लोली इसको पकाना है, ताकि इसके अंदर का भी पार्ट जो है ना वो पक जाए। और प्याज का पकौड़ा आप खाना भूल ही जाओगे गाइस, जो कि आपके पास लौकी हो ना तो खाली मन करके पकौड़ा ही बना के खा लूँ। सो यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा सा मैं फ्लेम को और हाई कर ली हूँ, क्योंकि ये समथिंग समथिंग होने ही वाला है। इसके बाद हम लोग इसको बीच बीच में चला लेना है। और ये देख सकते हैं ये बन के हो गया रेडी मेरा पकौड़ा। और चटनी की रेसिपी मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में अपलोड कर दूँगी। और ये हो गया है मेरा गर्मा गर्म पकौड़ा और स्पेशल वाला चटनी। सो प्लीज़ प्लीज़ सपोर्ट कर दीजिएगा। And thank you, bye.